नमस्कार welcome back to your own channel Wealth SaGa fourteen of October 2024 Monday का दिन। मार्केट में आज के दिन कई सारी गुड न्यूज़ हैं और कई सारी बैड न्यूज़ भी हैं। सो बताओ पहले क्या सुनना चाहोगे? शास्त्रों के मुताबिक हम लोग को पहले हमेशा गुड न्यूज़ डिस्कस करनी चाहिए। सो पहले good news, good charts, good update discuss कर लेते हैं। सबसे पहले जैसे कि आप देख पा रहे हैं सामने बैंक निफ्टी को, बैंक निफ्टी अपने डे हाई के आसपास क्लोज हुआ है बहुत ही स्ट्रॉन्ग नोट के साथ। इनफैक्ट हम लोगों ने 51,800 के कॉल ऑप्शन को बाय किया था, वैसे वो एक्टिवेट ही नहीं हुआ क्योंकि पूरे दिन मार्केट रेंज में रहा। बट अगर आप देखें तो डे एंड पर 51,800 के ऊपर क्लोजिंग दी है और 51,800 is a very very important level. अभी मैं आपको चार्ट पे भी समझाऊंगा। Out of 2400 stocks, 2400 plus stocks, जितने stocks एडवांस करते हुए दिखाई पड़ रहे थे उतने ही डिक्लाइन करते हुए दिखाई पड़ रहे थे। तो मार्केट में आज के दिन ज़्यादा ब्रॉड बेस वीकनेस नहीं थी। इनफैक्ट ग्लोबल मार्केट्स को देखें तो ग्लोबल मार्केट्स में भी माहौल खुशनुमा ही दिखाई पड़ रहा है। Dow Jones is opening on on a very very positive note और जिस प्रकार से चार्ट के ऊपर चढ़ रहा है ऐसा लग रहा है ये और भी ऊपर चढ़ने की उम्मीद है। इनफैक्ट अगर आप निफ्टी फिफ्टी को देखें तो निफ्टी फिफ्टी भी 163 पॉइंट्स प्लस एक पॉजिटिव नोट के साथ क्लोज हुआ है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग के साथ निफ्टी फिफ्टी भी अपने डे हाई के आसपास क्लोज हुआ है। आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें दोस्तों तो जितने भी आईटी सेक्टर के stocks हैं उसमें थोड़ी सी पॉजिटिविटी दिखाई पड़ रही थी। Wipro was up four percent because of bonus of bonus news. Morning में हमने आपके साथ डिस्कस किया था कि विप्रो बोनस दे सकता है, जिसकी वजह से स्टॉक आज चार परसेंट के आसपास पॉजिटिव था। Tech Mahindra was two and half percent up. In fact Tech Mahindra के पुट को हम लोगों ने थर्सडे को सेल किया था। जो हमारे मेंबर्स हैं they are aware about it. और अगर आप मुझसे पूछें कि सर टेक महिंद्रा को ही सेल क्यों किया था तो दोस्तों आपके सामने है। इसके अलावा H D F C life, H D F C bank was almost two percent plus और H D F C bank के ही H D F C bank ही रीज़न है कि मार्केट में पॉजिटिविटी आपको क्यों दिखाई पड़ रही है। इसके अलावा Larsen was also two percent up. Top losers के बारे में बात करें ओ एन जी सी में करीब दो परसेंट की गिरावट। इसके अलावा Maruti, Tata Steel, Bajaj Finance, Bajaj Enterprises, Adani Enterprises were the other top losers. वहीं पर लास्ट एक हफ्ते में आउट परफॉर्मेंस के बारे में बात कर रहे हैं तो लीड कर रहा है ट्रेंट जो कि करीब करीब साढ़े ग्यारह परसेंट ऊपर है। इसके अलावा Kotak Mahindra bank, Apollo hospital, Tech Mahindra, M and M are the other top out performers. अब दोस्तों ट्रेंट एक हफ्ते में, लास्ट एक हफ्ते में साढ़े ग्यारह परसेंट ऊपर है और आज के दिन डीमार्ट साढ़े आठ परसेंट के आसपास डाउन है। इसके चार्ट को भी हम लोग आगे स्टडी करेंगे। दोस्तों नेगेटिव न्यूज़ शुरू हो गई है तो कई सारे नेगेटिव न्यूज़ हैं, आगे डिस्कस करेंगे। इनफैक्ट रिलायंस के रिजल्ट्स भी आना शुरू हो गए हैं, उसको भी डिस्कस करेंगे। अंडर परफॉर्मिंग stocks के बारे में बात करें, टाटा स्टील करीब करीब पाँच परसेंट के आसपास डाउन है in the last one week. इसके अलावा Titan, Nestle, Britannia, S B I life are the other top under performers. Seems H D F C bank का एक्यूमुलेशन खत्म हो गया है क्योंकि अभी मार्केट में अगर आप देखें तो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज में एच डी एफ सी का नाम कई दिनों से नहीं आ रहा है और एच डी एफ सी में जितना भी एक्यूमुलेशन है हो चुका है।
कुछ दिनों से आईसीआईसीआई बैंक का नाम हमको फ्रीक्वेंटली दिखाई पड़ रहा है। Similar is the case with H U L as well, Nestle, S B I life, M and M. ये वो Stocks हैं जहां पर पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज मतलब हायर एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। ऑल्दो दोस्तों निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक अगर आप देखें तो अपने डे हाई के आसपास क्लोज हुए हैं, बट खतरा अभी टला नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि निफ्टी 50 को अगर आप देखें तो निफ्टी 50 में ये, अ, हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है और ये head and head and shoulder का जो पैटर्न है वो कंप्लीट नहीं हुआ, जो कि कंप्लीट होगा इस लेवल पर जाकर के। और ये लेवल कौन सा है? Somewhere close to twenty four thousand, twenty five thousand four hundred के आसपास। सो मार्केट में ये जो अपसाइड है ये एक, अ, शोल्डर के फॉर्मेशन को भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि जब तक ये रेजिस्टेंस ब्रीच नहीं होता, which is somewhere close to 25,400, जब तक मार्केट इसके नीचे है it should be taken as weak only. तो जिन लोगों को लग रहा है कि मार्केट डे हाई के आसपास क्लोज हुई है, बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है, अच्छी न्यूज़ है, very very good news, positive news, I do not deny that, लेकिन ये अपसाइड कहाँ तक की है? 25,400 तक की, क्योंकि वहाँ से गिरावट की पॉसिबिलिटी है। अगर ये ब्रीच कर जाता है तब तो ठीक है, तब तो हम कहेंगे भैया खतरा टल गया, लेकिन अभी नहीं। सिमिलरली निफ्टी बैंक को अगर आप देखें तो निफ्टी बैंक में भी क्रूशियल लेवल है 51,800 का, जो कि आज के दिन ब्रीच हो गया, इंटरेस्टिंगली ब्रीच हो गया, क्योंकि अगर आप देखें तो ये हेड एंड शोल्डर का पैटर्न है निफ्टी बैंक का। तो अगर ये twenty five, twenty, fifty one thousand eight hundred के ऊपर सस्टेन करता है कल के दिन भी और ब्रीच कर जाता है 52,000 का, तो फिर हम कह सकते हैं बैंक निफ्टी में खतरा टल गया। लेकिन अगर कहीं ये पलटी मार गया कल के दिन, somehow it just you know did like this, तो फिर भाई कहानी गड़बड़ है। और कहानी और ज़्यादा, सबसे ज़्यादा गड़बड़ तब हो जाएगी जब 50,000 के लेवल टूटेंगे, जैसा कि मैंने आपको निफ्टी वीकली व्यू में बताया था। फिलहाल अभी के बारे में बात करें तो बैंक निफ्टी का जो पुट कॉल रेशियो है वो है 1.01, मतलब बताता है जितनी पुट राइटिंग हो रखी है उतनी ही कॉल राइटिंग भी हो रखी है, मतलब बुल्स और बियर्स का पलड़ा ऑलमोस्ट बराबर है। तो अब ये नहीं कह सकते कि मार्केट बुलिश है बियरिश है, क्योंकि अभी भी दोनों तरफ मार्केट बिल्कुल बैलेंस खड़ा है, अब किधर भी जा सकता है based on the kind of operator activity in the market. Nifty 50 के बारे में बात करें तो पुट कॉल रेशियो है 0.7, जो कि अभी भी वीकनेस को दर्शाता है। Whereas if you talk about the, uh, put writing positions, 25,000 पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी है, सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है 26,000 के लेवल पर। इनफैक्ट 25,300, 500 इन लेवल्स पर भी अच्छी खासी कॉल राइटिंग हो रखी है। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब सिंपल सी बात है दोस्तों कि निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में अभी भी क्लियर डायरेक्शंस नहीं है। जो लेवल्स मैंने आपको बताए हैं उन, उन लेवल्स पर आप अलर्ट लगा करके रख सकते हैं, उन लेवल, लेवल्स को आप मार्क करके रख सकते हैं, उनको स्टडी कर सकते हैं। हाँ, छोटे मोटे टारगेट्स, छोटे मोटी खुशियाँ, बिल्कुल। अगर आप देखें एफ आई आई डी डेटा के बारे में तो आज के दिन फिर से although Nifty 50 was, was pretty much positive, Nifty, Nifty bank अपने डे हाई के आसपास क्लोज हुआ है, लेकिन आज के दिन भी एफ I S ने सेलिंग ही करी है, 3700 करोड़ की सेलिंग हुई है। तो दोस्तों मार्केट में जितनी गुड न्यूज़ है उससे ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ है। अगर आप देखें एफ I S ने आज के दिन 3700 करोड़ की सेलिंग करी है और डी I S की तरफ से बाइंग है मात्र 2200 करोड़ की। तो ओवरऑल मोटा मोटा अगर आप पकड़ के चलें तो 1500 करोड़ की नेट सेलिंग हुई है, and that too from the side of F I Is. अब दोस्तों पंगे वाली चीज़ क्या है? पंगे वाली चीज़ यही है जो कि डेटा आपके सामने है। सितंबर का जो सी पी आई इन्फ्लेशन आया है, जो कि मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था, एस्टिमेट किया था 5.10%, जो कि बढ़ के 5.49% आया। कहने का मतलब क्या है कि भारतवर्ष में अभी भी इन्फ्लेशन काबू में नहीं है। सीपीआई इन्फ्लेशन के बारे में बात करें, अगस्त में 3.65% था, जो कि बढ़ करके 5.49% आया है। तो कहने का मतलब क्या है, अगस्त के कंपैरिजन में तो बहुत ही ज़बरदस्त इन्फ्लेशन बढ़ा है और जो एस्टिमेटेड था उससे भी इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ के आया है, which is a very negative news. अब दोस्तों इसमें अगर आप मुझसे पूछे इसमें नेगेटिव क्या है, तो दोस्तों नेगेटिव इसमें यह है कि जो दिसंबर में हम लोग rate cut, interest rate cut के बारे में उम्मीद लगाए बैठे हैं, उस पर अगर एक आध महीना और ऐसा रहा तो उस पर भी पानी फिरता हुआ दिखाई पड़ेगा। और दिसंबर में जो रेट कट की एक्सपेक्टेशन हम लोग लगाए बैठे हैं, हो सकता है दिसंबर में भी रेट कट ना हो। उसके पीछे का रीज़न देखो दोस्तों, फूड इन्फ्लेशन जो कि पिछले महीने था 5.66%, जो कि बढ़ के डबल हो गया। फूड की महंगाई समझ रहे हो। रूरल इन्फ्लेशन के बारे में बात करें, जहां 4% की महंगाई थी वो बढ़ के 6% होने वाली है। 50%, ऑलमोस्ट क्लोज टू 50% का नहीं, इतना ही 50 तो 40% तो साफ साफ दिख रहा है। अर्बन इन्फ्लेशन के बारे में बात करें तो 3% से 5% बढ़ गया, which is three seven twenty one, seventy percent का जंप है सीधे सीधे आपको अर्बन इन्फ्लेशन में। तो कहने का मतलब कि इन्फ्लेशन की मार तम, तमाचे लगातार पड़ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों रिलायंस के रिजल्ट्स इतने बड़े रिजल्ट्स होते हैं, it's not a company, it's a it's an industry in itself, it's a it's a conglomerate of industries in itself. तो रिलायंस के रिजल्ट धीरे धीरे आते रहते हैं, शाम तक रात तक आते रहते हैं। फिलहाल दोस्तों जो पहला रुझान आ रहा है उसके बारे में आपके साथ डिस्कशन कर लेना चाहता हूँ। मार्केट ने एस्टिमेट किया था कि कंपनी का जो रेवेन्यू आएगा वो आएगा two lakh thirty five thousand crore, और जो कि आया है two lakh thirty one thousand crore, जो कि हमको एक ड्रॉप दिखाई पड़ रहा है। Whereas if we talk about the company's operating profit margin, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखें जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था उससे उससे कंपेयर कर लेते हैं, 17.2% का का एस्टिमेशन था और आया है 16.9%। And if we talk about the profits, तो प्रॉफिट्स मार्केट ने एक्सपेक्ट किए थे 18,800 करोड़ के, प्रॉफिट्स आए 19,323। पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में जो प्रॉफिट आए हैं वो 11% ऊपर है। तो रिजल्ट्स में कुछ ख़राब नहीं है, लेकिन कोई बहुत अच्छा अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 20 बेसिस पॉइंट्स बढ़ा है। एस्टिमेशन से तो कम ही है, एस्टिमेशन से तो कम ही है, but results are not very good, then of course they are not very bad as well. In fact Reliance के कुछ और भी नंबर्स मेरे सामने आ गए हैं। अगर बात करें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के नेट प्रॉफिट की, पिछले क्वार्टर में जहां कंपनी के प्रॉफिट्स थे 15138 करोड़, जो कि अभी आए हैं 16563 करोड़। और पिछले साल तो दोस्तों और भी अच्छे नंबर्स थे, one seven three nine four, मतलब सत्रह हज़ार नौ सौ थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर से गिर के sixteen thousand five hundred sixty three आए हैं। तो पिछले साल से परफॉर्मेंस में ड्रॉप है, लेकिन पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन में थोड़ा सा प्रॉफिट्स ठीक ठाक दिख रहे हैं। वहीं बात करें हम लोग कंपनी के रेवेन्यू की, तो पिछले साल जहां कंपनी के रेवेन्यूज़ थे 2,35,000 करोड़ के, जो कर की जो कि अभी आए हैं, अभी भी सेम ही है, फ्लैट है बिल्कुल, two lakh thirty five thousand crore का अभी भी कंपनी का रेवेन्यू आया है। पिछले क्वार्टर में जो था two lakh thirty six thousand crore के कंपनी के रेवेन्यू थे। तो और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छे नंबर्स हैं, but they are not very bad either. अच्छा, मार्जिन्स के बारे में बात करें तो पिछले साल जहां कंपनी के मार्जिन थे 17.44% के, जो कि रिड्यूस होकर के भी 16.59% आए हैं। तो पिछले साल के कंपैरिजन में तो ड्रॉप है, लेकिन पिछले साल के कंपैरिजन में स्टॉक के बारे में बात करें तो पिछले साल सितंबर अक्टूबर में स्टॉक ट्रेड कर रहा था समवेयर क्लोज टू 24-2500, वहाँ से स्टॉक अगर आप देखें तो स्टॉक 2700 के आसपास आ गया है। सो हम ये नहीं कहेंगे कि स्टॉक बहुत भागा हुआ है। स्टॉक ऑलरेडी अगर आप देखें तो पिछले करीब एक महीने में, डेढ़ महीने में ऑलरेडी 3200 के से करेक्शन करके 2700 पे आ चुका है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। Can you see this here? क्योंकि ये इस लेवल से ब्रेकआउट हुआ था और यहाँ तक रिट्रेसमेंट हो चुका है। कल के दिन दोस्तों स्टॉक कैसे रिएक्ट करता है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। स्टॉक के बारे में बात करें 2700 का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सुपर्ब है। अगर ये ब्रीच कर जाता है तो फिर कहानी गड़बड़ हो जाएगी। जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों results are not that bad, इतने ख़राब रिजल्ट्स नहीं है कि स्टॉक टूट करके नीचे आ जाए। हाँ, ये ज़रूर है कि हो सकता है स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको वीकनेस दिखाई पड़े, बट यहाँ से मैं एक पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन रखता हूँ, क्योंकि जितने भी जैसे ना ग्रॉस रिफाइनरी मार्जिन वगैरह के जो नंबर्स हैं वो अभी आए नहीं। As soon as they'll come will update you on our Telegram channel. Telegram channel के लिए आपने ये वाला जो लिंक है Wealth SaGa ओरिजिनल, इसको सर्च करना है, इसको क्लिक करना है, क्योंकि अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको ज़बरदस्त अपडेट्स मिलती रहेंगी। इनफैक्ट जो हम ट्रेड्स लेते हैं और जो हम अपडेट्स हैं वो भी सारी की सारी चीज़ें आपको अपडेट करते रहते हैं। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, you can consider joining, you will be updated timely. अब गुड न्यूज़ है दोस्तों, रिजल्ट्स आए हैं angel one के। अब angel one के जो रिजल्ट्स हैं, रेवेन्यू पिछले क्वार्टर पिछले साल के कंपैरिजन में 44.6% ऊपर है। अच्छा, कई सारे लोग कहेंगे सर ये तो नंबर तो बड़े ज़बरदस्त हैं। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें, पिछले साल के कंपैरिजन में 304 करोड़ से 423 करोड़ आए हैं, मतलब 40% का जंप है। एबिटा में 51% का जंप है। तो विस्फोटक नंबर्स दिखाई पड़ रहे हैं, मार्जिन्स भी अच्छे खासे जंप होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। लेकिन please understand guys, these are the numbers of previous quarter. अभी नवंबर से जो तहलका सेबी द्वारा मचाया गया है उसका इम्पैक्ट इसके रिजल्ट्स में आना अभी बाकी है। बट अगर कल शाम का इवनिंग रैप, अगर कल शाम का लाइव सेशन अगर आपने देखा है तो मैंने angel one में ये चीज़ डिस्कस करी थी कि जैसा कि ज़ेरोधा के जो हेड हैं उन्होंने बोला है कि हमारा रेवेन्यू इम्पैक्ट हो सकता है and the revenue impact can be as much as fifty percent. तो दोस्तों अगर आप देखें तो angel one का स्टॉक ट्रेड कर रहा था फोर थाउजेंड के प्राइस पे और फोर थाउजेंड के प्राइस से स्टॉक ऑलमोस्ट टू थाउजेंड के प्राइस पे ऑलरेडी आ चुका है। जिस समय सेबी का ये डिक्लेरेशन आया था उस समय स्टॉक दो हज़ार के लेवल्स पर पहुंच गया था। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक ऑलरेडी अपने हाई से फिफ्टी परसेंट करेक्ट कर चुका है। तो हम ये फेयरली अज्यूम कर सकते हैं कि स्टॉक में नेगेटिविटी ऑलरेडी फैक्टर इन हो चुकी है। बट अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक में मैं बाई करूंगा, सो मैं दोस्तों again again this is my choice, आप इसे डिफर कर सकते हैं। Please do consult your financial advisor before investing. मैं दोस्तों स्टॉक में ट्वेंटी एट हंड्रेड का जो लेवल है उसके ब्रेकआउट होने का वेट कर रहा हूँ, क्योंकि ये एक क्रूशियल लेवल है। काफ़ी दिनों से स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। ट्वेंटी एट हंड्रेड के लेवल्स ब्रेकआउट करते ही स्टॉक में एक सॉलिड पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन है। इसके अलावा दोस्तों आज के दिन HCL Technology के भी नंबर आए हैं और जो मार्केट ने एस्टिमेट किया था उससे बेहतर नंबर है। मतलब there is nothing negative in the numbers at all. अगर आप मार्केट एक्सपेक्टेशन के बारे में बात करें तो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था twenty eight thousand six hundred crore का रेवेन्यू, जो कि twenty eight thousand eight hundred sixty two crore का आया है। अच्छा, वहीं बात करें हम लोग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, सेवनटीन पॉइंट एट परसेंट एक्सपेक्ट किया गया था, एटीन पॉइंट सिक्स परसेंट आया है। नेट प्रॉफिट मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था फोर थाउजेंड करोड़ के आसपास आएगा, थोड़ा सा ज़्यादा आया है फोर्टी टू हंड्रेड करोड़। मतलब हर एक फ्रंट पे आप ये नहीं कह सकते कि results are poorer than expectations. And no doubt about it कि स्टॉक अपने हाइज पे हाइज लगाया जा रहा है। स्टॉक अभी भी पॉजिटिव है। अगर आप देखें स्टॉक ने अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स सेवनटीन हंड्रेड को ब्रीच कर दिया है और उसके मुताबिक दोस्तों यहाँ से स्टॉक में जो अपसाइड होनी चाहिए that should be somewhere close to two thousand plus levels. तो मेरे हिसाब से स्टॉक में जो पॉजिटिविटी है वो आगे भी कंटिन्यू रह सकती है, तो स्टॉक को भी आप स्टडी करें। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों जिसको कि आपको स्टडी करना चाहिए बजाज हाउसिंग फाइनेंस। दोस्तों ये अभी भी अपने लोअर हाइज बनाया जा रहा है, लोअर हाइज बनाया जा रहा है। तो जो लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया बात है। मैं इसमें दोस्तों मैंने आपको पहले ही बोला था एक सौ दस से एक सौ बीस, जब इस स्टॉक ने एक सौ तीस के लोज लगाए थे और बाउंस बैक कर लिया था, मेरा दिल बहुत टूटा था क्योंकि मैंने एक सौ दस और एक सौ बीस पे जी टी डी ऑर्डर लगा रखा है, अभी भी उस दिन ट्रिगर नहीं हुआ था, लेकिन ये अभी भी लगा हुआ है। जिस दिन ये इस लेवल आएगा उस दिन मेरे स्टॉक बाय हो जाएंगे, नहीं आएगा छोड़ा। स्टॉक तो कई सारे डिस्कस करने को, लेकिन एक स्टॉक है जिसको कि मैं फाइनली डिस्कस कर ले कर लेना चाहता हूँ। स्टॉक का नाम है डी मार्ट। अब कल के दिन रिजल्ट्स आए थे, रिजल्ट्स को मैंने मॉर्निंग में आपके साथ डिस्कस भी किया था मॉर्निंग अपडेट में। Results flat to mild negative हैं, रिजल्ट्स में प्रॉफिट्स बढ़े हैं, रेवेन्यू वगैरह फ्लैट है, मार्जिन्स में ड्रॉप आया है, आठ परसेंट से सात परसेंट गिर गए हैं। अब दोस्तों उसके पीछे का रीज़न क्या है, इस कंपनी के पीछे तीन कंपनी पड़ी हुई हैं। अगर आप मुझसे पूछें डी मार्ट का कॉम्पिटिटर कौन है, तो ट्रेंट तो कॉम्पिटिटर है ही, मैं इसको पहले भी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ ट्रेंट कॉम्पिटिटर क्यों है, क्योंकि ट्रेंट ने सेम वही चीज़ें लगाना शुरू कर दिया है जो कि डी मार्ट लगाता था, सब्जी धनिया मिर्चा से लेकर के कपड़े तक। तो पहले कपड़े से उसने शुरुआत करी, अब सब्जी धनिया मिर्चा उसके बगल में लगा रहे हैं, अलग सेपरेट स्टोर क्रिएट कर रहे हैं। तो ट्रेंड तो अगर आप देखें तो ट्रेंड तो डी मार्ट को कॉम्पीट कर ही रहा है as far as the on ground presence is concern. इसके अलावा दोस्तों दो और कॉम्पिटिटर हैं, जैसे कि ब्लिंकिट हो गया, स्विगी हो गया, जेप्टो हो गया और डेंजो हो गया। तो आप कोई भी चीज़ कहीं से भी मंगा सकते हैं घर बैठे, आपको कहीं पर स्टोर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। And that is the precise reason why DMart is presently available at the same price as it was available three years back. तीन साल पहले के प्राइस पे स्टॉक अभी भी आपको मिल रहा है, क्योंकि उस समय स्टॉक बहुत महंगा था। अभी स्टॉक में प्राइस करेक्शन तो नहीं हुआ है, टाइम करेक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक में कोई ग्रोथ नहीं दिख रही है। मेरे हिसाब से स्टॉक में जो ग्रोथ है वो आगे भी इसी प्रकार से ट्रंकेटेड रहेगी। जब तक डीमार्ट भी अपना ऑनलाइन कुछ सोल्यूशन नहीं लाते तब तक मेरे हिसाब से DMart is going to suffer. हाँ, स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है which is four thousand to forty two hundred, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो ये जोन है जहाँ पर आप कोई एक स्टॉक का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन दिखाई पड़ेगा। But again I am telling you, in case if you want to buy for long term, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का व्यू रखना पड़ेगा। फाइनेंशियल एडवाइजर वगैरह से पूछ करके ही इन्वेस्टमेंट करिए। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button. इसके अलावा हेल्थ और टर्म इंश्योरेंस के लिए must watch these two videos, they going to be of immense help to you. Thank you so very much. Bye bye for now.